हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं गौतम कुमार स्वागत करता हूं आपके ही प्यारे चैनल Choice Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में class 9 के ग्रेविटेशनल चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। आपको याद होगा कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था g बराबर G M by R square, जहां g क्या हुआ करता था, g हमारा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन था यानी गुरुत्वीय त्वरण था, और g ये कैपिटल G गुरुत्वाकर्षण का नियतांक था, m माने द्रव्यमान यानी पृथ्वी का द्रव्यमान था। यहाँ पे छोटा सा यदि मैं ई लिख दूं समझने के लिए, अर्थ का द्रव्यमान था, आर यानी पृथ्वी की त्रिज्या थी, ठीक है ना। इसी में हम लोगों ने दो प्रूफ किया था कि क्या होगा यदि ऊंचाई को घटा बढ़ा दी जाए, तो उससे हमको पता चला था यदि ऊंचाई बढ़ा देंगे तो जी बराबर फॉर्मूला आया था G M by R plus जितना ऊंचाई बढ़ाया गया उसका स्क्वायर हो जाएगा। यानी हम लोगों ने देखा था जैसे जैसे h का मान बढ़ेगा, जैसे जैसे h का मान बढ़ेगा वैसे वैसे g का मान घटेगा। ये बात तो आप लोग जानते ही हैं, ठीक है ना। इसी में हम देखे थे क्या होगा यदि ऊंचाई घटा दिया जाए, यानी फिर से इसको जी डैश बोलिए, जी डबल डैश बोलते हैं, मतलब कि यदि पृथ्वी के अंदर जाएं हम लोग तो क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला हो जाएगा जी एम बटे आर माइनस एच का स्क्वायर। और इस सिचुएशन के लिए हम लोग क्या समझे थे, तब भी जी का मान घटेगा, यानी ऊंचाई बढ़ने पर भी जी का मान घटेगा, ऊंचाई घटने पर भी जी का मान घटेगा। बोले सर ऊंचाई घटने पर जी का मान कैसे घटेगा, आप बताइए। देखिए यहाँ पे थो, थोड़ा सा कुछ बच्चे कंफ्यूज थे। ये पृथ्वी है, ठीक है, इसका द्रव्यमान है, हम लोग कैपिटल एम जो लिख रहे हैं ना पृथ्वी के द्रव्यमान के लिए लिख रहे हैं। यहाँ पे मानिए इसका केंद्र है, यहाँ से जो ये है इसी को पृथ्वी की त्रिज्या यानी आर कहते हैं, ठीक है। अब हम क्या बोल रहे हैं, इस सिचुएशन के लिए देखा जाए, हम बोल रहे हैं कि आर से ना यहाँ से एच ऊंचाई पर, एच ऊंचाई पर कैपिटल एच लिखें, एच कैपिटल लिखते हैं, एच ऊंचाई पर एक वस्तु रखा हुआ है, इसका गुरुत्व गुरुत्वीय त्वरण निकालना है तो ये फॉर्मूला लगेगा। यदि क्या हो कि हम इसी के अंदर घुस जाएं, यदि पृथ्वी के अंदर आ जाएं, एच छोटकी एच दिए हैं ना यहाँ पे देखिए, छोटकी एच अंदर घुस जाए तब हमारा गुरुत्वीय त्वरण क्या होगा, बोल रहे हैं कि सर घट जाएगा। क्यों घटेगा? आप तो सर नीचे वाला वैल्यू को आर में जितना आर जितना छोटा होगा इसका मान तो उतना बड़ा होगा, व्युत्क्रमानुपाती है। लेकिन यहाँ पे समझने वाला बात है, जब हम पृथ्वी के अंदर घुसेंगे ना तो पृथ्वी का मास घटेगा, क्योंकि जितना अंदर जाएंगे उसके ऊपर का ये खोखला भाग बच गया, खोखला बोले तो वजन बच गया, ये हटते चला जाएगा ना, क्योंकि उसके बाद तो हमको सिर्फ इतने से ही मतलब रह जाएगा, तो ऊपर का मान बहुत जल्दी जल्दी घटेगा। इसीलिए गहराई में जाने से भी गुरुत्वीय त्वरण का मान घटता है और ऊंचाई पर भी जाने पे गुरुत्वीय त्वरण का मान घटता है। इस लाइन को आप नोट करके वहां पे लिख लीजिए। आपको पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा जी का मान कहाँ और सबसे कम जी का मान कहाँ होता है।
पृथ्वी पे ही समझाते हैं, ये पृथ्वी है, ठीक है ना। अब यहाँ पे विषुवत रेखा है, आपको पता होगा विषुवत रेखा यानी ज़मीन वाला भाग है ना, इक्वेटर जिसको कहते हैं। ज़मीन वाले भाग के पास बहुत सारा पहाड़ वहाड़ है, पहाड़ है, मतलब कि बहुत सारा बड़ा बड़ा माउंट एवरेस्ट सब यहीं पे ना है नेपाल में, मतलब वही हम लोग के बत्तीस डिग्री के लगभग आसपास में जीरो यहाँ पे है। तो लगभग यहाँ पर जो है ये वाला क्षेत्र है ना उभड़ा हुआ है, हल्का सा उभड़ा हुआ होने के कारण यहाँ का ऊंचाई क्या हो गया, ऊंचाई थोड़ा सा ऐसे करके बढ़ गया। और आपने जस्ट थोड़ी देर पहले देखा कि ऊंचाई बढ़ने से जी का मान क्या होगा, घटेगा, ऊंचाई बढ़ने से जी का मान घटेगा। इसीलिए विषुवत रेखा पर जी का मान हम लिख देते हैं यहाँ पे कि ये स्मॉल जी मतलब गुरुत्वीय त्वरण, विषुवत रेखा को हम लोग इक्वेटर कहते हैं। इक्वेटर के पास जी का मान क्या होगा, कम होगा। लेकिन ध्रुव के पास, ध्रुव के पास समतल जमीन माना जाएगा, सबसे सटीक जगह माना जाएगा। और ध्रुव के पास हमारा यानी जीपी कहा जाए, gravitational acceleration of pole, pole मतलब ध्रुव होता है, इसका मान ज़्यादा होता है। यानी इन दोनों रिलेशन को देखा जाए तो ये जो जीपी होगा वो बड़ा होगा किससे, जी ई से। इस चीज़ को भी आप लोग ध्यान में रखिए। सर कितना बड़ा छोटा होता है, किताब के अनुसार कहा जाता है ये जो जीपी होता है ना पोल के पास, ये लगभग लगभग 9.83 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, और ये जो होता है 9.78 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। सर ये आएगा कैसे, अभी निकाल के भी दिखाते हैं बच्चों, ठीक है ना। तो ये जो है ना हमारा जी का वैल्यू इधर उधर होता है, यानी ऊंचाई बढ़ने या घटने के साथ जी के मान में परिवर्तन आएगा। पूरा अभी तक समझाने का सिर्फ यही मतलब था, इसमें भारी आपको कुछ नहीं लगना चाहिए। सर उतारेंगे कैसे, यहाँ पे लिख लीजिए ऊंचाई बढ़ने पर जी का मान घटेगा, क्योंकि यहाँ पे एच बढ़ रहा है, एच बढ़ रहा है तो नीचे वाला पोर्शन बढ़ रहा है, नीचे वाला पोर्शन बढ़ रहा है तो वो घट रहा होगा। यहाँ पे क्या होगा कि यदि गहराई हम बढ़ाते चला जाएं, यानी ऊंचाई को घटाते चला जाएं, तब भी जी का मान घटेगा हमारा। जी का मान क्यों घटेगा, तो जैसा कि मैंने बताया, जैसे जैसे हम पृथ्वी के अंदर घुसेंगे पृथ्वी का द्रव्यमान कम होते चला जाएगा। आप ही सोचिए ना, एक इतना बड़ा गोला है, इस गोला में यहाँ से और सेंटर के बीच में देख रहे हैं पहले, यदि थोड़ा सा हम अंदर आ जाएँ, यदि अंदर आ जाएंगे थोड़ा सा, तो अब इस इतना ही ना गोला का बात बचा, ये बड़ा वाला गोला का द्रव्यमान लेस हो गया ऊपर वाले का। इसीलिए कहा जाता है कि m का मान घटते चला जाता है, हम जैसे जैसे पृथ्वी के अंदर जाते हैं m का मान घटेगा, यानी पृथ्वी का मान घटते चला जाएगा, तो हमारा g का भी मान घटते चला जाएगा। ये था बच्चों ये g का कॉन्सेप्ट। ये तो हम लोगों ने पिछली क्लास में कर लिया था, हालांकि फॉर्मूला को बस प्रूफ किया था, और ये सब चीज़ अभी समझे। आपको कोई पूछे पूछेगा कि g का सबसे ज़्यादा मान, g का मान जो होगा सर्वाधिक कहाँ होगा, सर्वाधिक कहाँ होगा और सबसे कम कहाँ होगा, जी का मान सबसे कम, सबसे कम कहाँ पे होगा? तो इन दोनों पोजीशन के लिए आपको बताना, सबसे ज़्यादा होगा ध्रुव पर, पोल पर, और सबसे कम कहाँ पर होगा? विषुवत रेखा पर, यानी इक्वेटर पर। तो मैं विषुवत रेखा ही लिखता हूँ, विषुवत रेखा, ठीक है ना। इस जगह पे जी का मान क्या रहेगा? सबसे कम रहेगा। रीजन बताए, विषुवत रेखा के पास आने पे हल-, हल्का सा जमीन उठ गया है, जमीन उठा अर्थात एच बढ़ गया, एच बढ़ा अर्थात जी का मान घट जाएगा, ठीक है ना। ये था जी का फंडा। आप, आपको बस जी के लिए इतना चीज़ ध्यान में रखना है। हालांकि ऐसा नहीं है कि ये खत्म हो गया, बोलोगे सर हम लोग कैसे जानेंगे, यहाँ पे इस फार्मूला में तो जी का मान बढ़ रहा है घट रहा है पता ही नहीं चल रहा है। तो आगे चल के आप इलेवंथ में इसका एक अलग फार्मूला निकालोगे, डी बाई टू और टू एच बाई जी जब करिएगा तो उस समय आपको पता चलेगा कि वहाँ पे टू रहता है एक वन रहता है, उसके वजह से आपको दिखाई देगा वहाँ पे। तो फिलहाल तो आप इसी फार्मूला से काम चलो, आपके लिए सिर्फ ये फार्मूला ज़रूरी है फिलहाल के लिए, है ना। कोई पूछेगा कि जी में एच के मान के बढ़ने के साथ साथ जी का मान क्या होगा, तो आपको बताना घटेगा। एच के मान में घटने के साथ साथ जी का मान क्या होगा, तब भी घटेगा। रीजन बता दीजिएगा, पृथ्वी के अंदर घुसते जाएंगे पृथ्वी का द्रव्यमान घटेगा, इधर वाला पोर्शन घटेगा तो वो डायरेक्ट ना घटेगा, समझ गए। चलिए ये था अपना प्यारा सा टॉपिक जी के लिए। अब चलते हैं अगले टॉपिक पे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसको भी हमें बहुत ही अच्छे से समझना होगा। चलिए तो अब हम लोग देखने वाले हैं कि ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है इसका क्या शुद्ध गति की समीकरण से कोई संबंध है क्या? क्या गुरुत्वीय बल या गुरुत्वीय त्वरण का इसके वजह से कोई प्रभाव पड़ने वाला है? तो इस पॉइंट को आपको बहुत ही अच्छे से समझना है, आपके सिलेबस में दिया गया लेकिन बहुत जगह नहीं बताया जाता इन चीज़ों को। समझना बिल्कुल ही आसान है आपके लिए, तो और भी आसान है। आपने इससे पहले पिछला दोनों चैप्टर पढ़ा है ना, तभी ये पढ़ने आए हैं ना, नहीं पढ़े हैं तो पहले जाके पढ़ लीजिए, नहीं तो थोड़ा तकलीफ होगा इस पॉइंट में, लेकिन कोई तकलीफ नहीं होने देंगे। चलिए हम लोग देखने वाले हैं शुद्ध गति की समीकरण। शुद्ध गति की समीकरण में हम लोग जी को इन्वॉल्व करने वाले हैं। हमें पता था हमारे पास साइंटिस्टों ने शुद्ध गतिकी का तीन समीकरण दिया था, हमने प्रूव भी किया था, v बराबर u प्लस ए टी, याद आ रहा है क्या? हाँ सर याद आ रहा है। V स्क्वायर बराबर u square plus two A S, sir ये तो तीसरे नंबर में था, कोई बात नहीं यार तीसरा भी लिख देते हैं। एस बराबर यू टी प्लस में हाफ ए टी स्क्वायर। ये तीन समीकरण आपको तो ध्यान में ही होगा, है ना। ये कहाँ पे लागू होता था पता है आपको? ये क्षैतिज में चलने पे लागू होता था, यानी हम लोग इस रेखा पे बात करते थे, कोई यहाँ पे गाड़ी हुआ हुआ करती थी और ये गाड़ी इधर चलती थी या इधर चलती थी, तो ये फॉर्मूला लगाते थे हम। अभी तक हम ऊपर जाने या नीचे आने वाले बात को नहीं देखे थे। तो अब हम इसी चीज़ को, ये था क्षैतिज के लिए, क्षैतिज मतलब समझते हैं ना, ये था क्षैतिज के लिए, क्षैतिज गति के लिए, है ना, क्षैतिज रेखा में गति के लिए। यानी बोला जाए तो ये जो है ना, आ, हॉरिजॉन्टल के लिए था। अब वर्टिकल के लिए हम लोग देखने वाले हैं, यानी जब हमारा सीधा ऊर्ध्वाधर किसी चीज़ को फेंका जाएगा, ऊर्ध्वाधर किसी चीज़ को फेंका जाएगा तो वहाँ उस पर ये गति समीकरण कैसे अप्लाई होगा। देखिए दो कंडीशन होगा। आप बताइए, यदि इसको हम छोड़ेंगे तो ये नीचे आएगा, इसमें एक त्वरण उत्पन्न होगा, उसको क्या कहेंगे, गुरुत्वीय त्वरण। सर आपने बताया था कि मुक्त पतन में कोई गति करता है तो उसमें उत्पन्न त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। अब देखिए हमारा गति भी इधर है, त्वरण की भी दिशा इधर है, यानी नीचे जब भी कोई वस्तु गिरेगा तो उसके जी के मान में धनात्मक होते, जी का मान उसका है ना पॉजिटिव रहेगा। लेकिन देखिए जी हमारा इधर की ओर है, जब हम किसी वस्तु को ऊपर फेंकेंगे तो हमारा देखिए ऊपर फेंकने से वेग घटते चला जाता है, आपको पता है ना, ऊपर जब किसी चीज़ को फेंकेंगे वेग घटता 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 एक समय जाके जीरो हो जाता है, फिर नीचे आने लगता है। तो ऊपर फेंकेंगे वेग घटेगा, घटते हुए वेग को हम लोग क्या, वेग में यदि घटते हुए परिवर्तन का दर हो तो हम लोग इसको ऋणात्मक त्वरण कहते थे। यानी जब कोई वस्तु ऊपर से नीचे गिरेगा तो वो धनात्मक होगा जी का मान, लेकिन जब कोई नीचे से ऊपर फेंका जाएगा तो वो जी का मान क्या होगा, वो जी का मान ऋणात्मक होगा। तो हम इसी चीज़ को इसमें देखते हैं ऊर्ध्वाधर गति में। ऊर्ध्वाधर गति, यदि किसी चीज़ को हम ऐसे करके ऊपर थ्रो करते हैं कि बॉल था इसको ऊपर हम you velocity से फेंके हैं, इसमें ये कैसे काम करेगा। तो बस यहाँ पे देखिए जब हम ऊपर फेंकेंगे तो हमारा जी का मान देखिए, जी का दिशा इधर है और फेंकेंगे उधर तो जी हमारा हो जाएगा माइनस। यदि नीचे से ऊपर फेंका जाए, नीचे से ऊपर की ओर गति हो, ऊपर की और गति, यदि आपको ये चैप्टर समझना है तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का, अभी भी फ्यूचर में भी, ठीक है ना, इसको आप सही से समझना। नीचे से किसी चीज़ को ऊपर फेंकेंगे तो फॉर्मूला हमारा पहला होता है v बराबर u प्लस ए टी होता है, सही बात है कि नहीं है। लेकिन हम क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पे a नहीं होके a के जगह पे g का प्रयोग होगा, a के जगह पे g का प्रयोग होगा, क्योंकि यहाँ पे त्वरण गुरुत्वीय त्वरण वाला काम हो रहा है, यानी यहाँ त्वरण का काम गुरुत्वीय त्वरण कर रहा है, इसीलिए a के जगह g का इस्तेमाल करेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि जब हम किसी चीज़ को ऊपर फेंकेंगे, किसी वस्तु को ऊपर फेंकेंगे, उसमें g क्या होगा, माइनस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि त्वरण की दिशा नीचे है, हम त्वरण के विरुद्ध में काम करेंगे तो माइनस सिंबल लगेगा, ठीक है ना। इसीलिए इस फॉर्मूला को यदि हम समीकरण में बदलें तो हो जाएगा v बराबर u माइनस का जी टी हो जाएगा, सॉरी माइनस का जी टी हो जाएगा। क्यों होगा, v तो v ही रह गया, u तो u ही रह जाएगा, प्लस माइनस बन जाएगा क्योंकि g यहाँ पे माइनस होगा, है ना। चूँकि a बरा कैसे लिख दें, अच्छा a बराबर माइनस का g है, है ना। ये हो गया हमारा पहला। अब दूसरा मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ। दूसरा था वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S, तो यहाँ ए के जगह माइनस जी आ जाएगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो दूसरा हो जाएगा वी स्क्वायर बराबर U square minus two G एस हो जाएगा। अब एस के लिए हम लोग एच का प्रयोग करेंगे। बोलिए क्यों सर? यहाँ से जब हम किसी चीज़ को ऊपर फेंकेंगे ना तो एक तरह से ना दूरी जो तय करेगा ये ऊंचाई भी तो होगा, इसीलिए एस के जगह पे हम एच का भी प्रयोग करेंगे। यानी एक फॉर्मूला ऐसा भी लिख सकते हैं U square minus two G H, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ये क्या हो रहा है, जब हम नीचे से ऊपर की ओर फेंक रहे हैं, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि जब नीचे से ऊपर की ओर गति होगा। तीसरा फॉर्मूला हमारे पास क्या आएगा, एस बराबर U T plus half A T square, तो प्लस बन जाएगा माइनस, ऊपर जाने के क्रम में ए बन जाएगा जी, बाकी सब तो वही रहेगा जी। एस बराबर यू टी माइनस का one by two G T का स्क्वायर। अब यहाँ पर भी एस के जगह आप एच का प्रयोग करके ऐसा भी लिख सकते हैं, एच बराबर U T minus half G T square. I hope कि दिख रहा हो, शायद नहीं दिख रहा होगा, चलिए कोई बात नहीं, समझ जाइए, एस के जगह एच का प्रयोग करें। ये क्या था, जब हम नीचे से ऊपर की ओर फेंक रहे थे, उल्टा काम कर रहे थे, तो माइनस का सिंबल आ गया सब में, सब में माइनस का सिंबल आ गया। एक तो फॉर्मूला ये आया हमारे पास, दूसरा फॉर्मूला ये वाला आया, तीसरा फॉर्मूला ये वाला आया, ठीक है ना। तीन फॉर्मूला आया है हमारे पास, तीनों को ध्यान में रखिएगा, इसी से भी सारा काम होगा। अब देखिए क्या होगा कि यदि हमारा वस्तु ऊपर से ही नीचे आए, मैं चढ़ गया था अपने बिल्डिंग पे, वहां से छोड़ा एक पत्थर, पत्थर जब नीचे आएगा तो ऊपर से नीचे की ओर गति हो रही है, उसके लिए हम लोग यहाँ पे लिखते हैं ऊपर से नीचे की ओर गति, ऊपर से नीचे की ओर गति। इसमें यदि देखा जाए तो यहाँ पे देखने वाली बात है, बस फॉर्मूला वही रह जाएगा। पहला होगा v बराबर u प्लस जी टी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब नीचे की ओर जब आ रहा है, क्या हो रहा है यार, अजीब सा इचिंग हो रहा है आज, है ना। जब नीचे की ओर जब आएगा, नीचे की ओर आएगा तो g का डायरेक्शन इधर, हम गिर भी इधर रहे हैं, यानी g पॉजिटिव रह जाएगा, इसलिए यहाँ पे g पॉजिटिव लिखें। क्योंकि यहाँ पे हम ऊपर जा रहे थे इसीलिए g नेगेटिव हो गया था। अब g नेगेटिव है, सारे प्लस को माइनस कर दिया, सारे प्लस को देखो, यहाँ प्लस था माइनस हो गया, प्लस था माइनस हो गया, प्लस था माइनस हो गया, समझ रहे हैं ना, यहाँ पे लिखा हुआ, सॉरी। चलिए दूसरा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, v बराबर, सॉरी v स्क्वायर बराबर u square plus two G H हो जाएगा। H अरे s समझ ही रहे हैं आप लोग। तीसरा नंबर फॉर्मूला क्या हो जाएगा, s या फिर कहिए h बराबर यू टी प्लस में हाफ जी टी का स्क्वायर हो जाएगा। बस ये तीन फॉर्मूला आपके पास नया आया यहाँ पे और यहाँ पे। बस इसी फॉर्मूला को हम लोग ऊर्ध्वाधर गति में देख रहे हैं, अभी तक हम लोग क्षैतिज गति में देख रहे थे, है ना। अब हम लोग ऊर्ध्वाधर गति में देखेंगे, ठीक है ना। चलिए इस चीज़ को आप मिटाते हैं और आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट मार लो या फिर कॉपी लिखा है तो लेके बैठे हो तो लिख ही लो, ठीक है। चलिए अब एक अनोखा सा टॉपिक है हमारे पास, क्या कि सर यदि हम एक पत्थर को नीचे से ऊपर फेंकते हैं तो वो कितने दूरी तक जा सकता है सर? अच्छा सर जाएगा तो जाएगा, लेकिन कितनी स्पीड से जाएगा सर?
मैंने कितने जोर से फेंका है उसे, सर जाने में कितना टाइम लगाएगा, और क्या जितना टाइम में जाएगा उतने टाइम में आएगा, आ-, आएगा तो सर कैसे आएगा? इन सभी सवालों को अब यहाँ पे देखने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं मजाक में कह रहा था कि जैसे आपको देखिए कोई बोलेगा ना कि देखो नुनू एक पत्थर है, इसको हम ऊपर फेंक रहे हैं, बताओ कितना समय लगेगा हाईएस्ट पॉइंट पे पहुँचने में। बोले सर अब जाके समैया लेके देखते रहेंगे टिक टिक करके। ऐसा नहीं है, ये फिजिक्स है। आपने कभी सोचा है कि पृथ्वी का द्रव्यमान कैसे तोला गया? आपको पता है छः गुना दस पर पावर चौबीस किलोग्राम है पृथ्वी का वजन। कौन तोला था बैठ के? सर पता नहीं, पर तराजू होगा कोई तब तो नहीं, ये मैथ के फार्मूला से निकाला गया है ना। तो यहाँ पर भी हम लोग फार्मूला का इस्तेमाल करते हैं। चलिए आ जाइए यहाँ पे, आते हैं यहाँ पे तो हम लोग देख रहे हैं सर कौन से फार्मूला से एम निकाला गया होगा पृथ्वी का। आपने पढ़ा होगा पहले चैप्टर में घनत्व वाला फार्मूला। घनत्व क्या होता है? घनत्व बराबर होता है रो बराबर एम अपॉन वी। पृथ्वी का वॉल्यूम पता था क्योंकि आर पता है, आर पता है तो हम लोग आयतन निकाल लिए होंगे पृथ्वी का। और पृथ्वी का घनत्व, पृथ्वी मिट्टी से बना हुआ है या पत्थर से बना हुआ, पत्थर मिट्टी का घनत्व का एवरेज ले लिया होगा, उससे द्रव्यमान निकाला गया होगा। चलिए उन सब चीज़ों को नहीं समझ पा रहे हैं तो छोड़िए, यहाँ पे आते समझने वाले चीज़ों पे। हमने बोला कि सर यदि हम ऊपर की ओर किसी पत्थर को फेंकेंगे तो कितने समय में हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा। चलिए पहला आपका सवाल यही ले लिया जाए कि उच्चतम, उच्चतम बिंदु पर जाने में लगा समय, बिंदु तक जाने में, जाने में लगा समय, इंग्लिश मीडियम वाले भैया time to reach maximum height लिख लीजिए।
सात हजार लीटर।
अरे इतना इंग्लिश वाले तो समझते ही होंगे। हाँ एक बच्चा पूछ रहा सर आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है? नर्सरी पास है बे, नर्सरी पढ़ के पढ़ा रहे हैं इसको। हाँ इंटर भी पढ़ाते हैं यहाँ पे, नर्सरी पढ़ के पढ़ाते हैं। बेवकूफ़ हो तुम, पढ़ने आते हो, मेरे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से आपका सर्टिफिकेट चाहिए आपको मेरा। हाँ सर्टिफिकेट चाहिए, गूगल कर लो ना, मेरा करीब 140 सर्टिफिकेट मिल जाएगा ऐसे ही आपको। दूसरा यदि आप कोई हाँ पर्सन है, मेरे से कोई अलग काम है, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, टेलीग्राम पे मैसेज कर दो। हदो यार, मतलब बच्चे पूछते हैं कहाँ तक पढ़े हो सर, कितने बच्चे हैं, शादी हो गई सर? हाँ शादी हो गई है। चलो यहाँ पे देखो उच्चतम बिंदु तक पहुँचने में कितना समय लगेगा, बात करते हैं। आप बताइए यहाँ पे जब आप एक पत्थर को, ये क्या है, लड्डू पत्थर है, जब एक पत्थर को आप ऊपर की ओर फेंकते हैं, मुझे पता नहीं किस वेग से फेंका गया, मानते हैं यू वेग से फेंका गया ऊपर की ओर, यू यानी प्रारंभिक वेग, इसीलिए मैंने बोला पहले पिछला चैप्टर पढ़ने के लिए ज़रूरी है इस चीज़ को समझने के लिए। जब किसी चीज़ को फेंकेंगे तो मानते हैं यहाँ से यहाँ आते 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 यहाँ तक मैक्सिमम पहुँचेगा, मैक्सिमम यहाँ तक पहुँचा मेरा ये पत्थर। अब यहाँ तक पहुँचने के बाद देखिएगा वहाँ पे जा करके एक बार पत्थर तो रुक न जाएगा, भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ना। आप ही बताइए जब किसी पत्थर को हम नीचे से ऊपर फेंकेंगे तो वहाँ पे पहुँचने के बाद देखिए ऐसा, देखिए यहाँ पे ओ, ओ, टूट गया यार, मजाक नहीं कर रहे हैं, देखो सच में टूट गया। अब सोचो यहाँ पे जब ऐसे करके आएगा, यहाँ पे आके रुकेगा थोड़ा सा, फिर चलेगा, यानी यू कोई सा भी हो एक जगह पे आके v क्या हो जाएगा, जीरो, v हो जाएगा जीरो। अब इसमें कितना टाइम लगेगा यही हमको पता करना है। इसके लिए बस आपको ये पता होना चाहिए कितने स्पीड से आपने फेंका है। चलिए देखते हैं कैसे। देखिए आपने जस्ट पढ़ा v बराबर, हम क्या कर रहे हैं, नीचे से ऊपर की ओर गति कर रहे हैं, तो v बराबर u माइनस जी टी, एक फॉर्मूला भी मैंने बताया ना थोड़ी देर पहले, बस थोड़ी देर पहले बताया था ना, याद है ना, झूठ नहीं ना। चलिए मैंने क्या बोला, ऊपर जाएगा तो v क्या हो जाएगा बच्चा, जीरो हो जाएगा, तो जीरो बराबर u माइनस का जी टी हो जाएगा। कोई तकलीफ, समस्या, परेशानी, दिक्कत, प्रॉब्लम कुछ नहीं ना। अब चलिए अब इस वाले माइनस वाले पोर्शन को इधर ले आते हैं, तो माइनस वाला इधर आएगा तो प्लस बन जाएगा, जीरो तो बेचारा कोई काम का ही नहीं, यानी हो जाएगा जी टी बराबर यू बचेगा इधर, हमको टी चाहिए ना, तो टी बराबर हो जाएगा यू बटा जी। समझ गए जी, टी बराबर यू बटा जी। यानी आपको कोई पूछे ना बेटा कितना दूर कितने समय में पहुंचेगा, तो बताइए, बता अंकल जी बताइए ना कितने जोर से फेंके हैं। सपोज करिए, हाँ जी का मान तो आपको पता ही है ना, जी का मान नाइन पॉइंट, सर आपने प्रूफ नहीं करवाया, अभी देखिए करवा देते हैं, हाँ इसके बाद करवाते हैं, इस बीच में क्या करवाएं, है ना। हम बोलिएगा कि सर जी का मान, तो जी का मान आपको मैंने पहले बता रखा है, जी का मान आप 9.8 मीटर पर सेकेंड लीजिए या फिर जी का मान एवरेज में दस भी, दस भी ले लीजिए, तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं। नाइन्थ में आप 10 भी ले सकते हैं, टेंथ में भी 10 लीजिए, इलेवेंथ में भी 10 लेके बना दिया जाता है, है ना। अब नाइन पॉइंट एट है तो अप्रॉक्स वैल्यू तो 10 लिख सकते हैं, इतना मीटर पर सेकेंड हम ले सकते हैं स्क्वायर में, जी है त्वरण है तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ले सकते हैं। आपको बोलेगा कि बताओ हम 40 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, सॉरी 40 मीटर पर सेकेंड के वेग से फेंके हैं किसी पत्थर को, बताओ तो कितने समय में जाएगा हाईएस्ट ऊंचाई तक। बोलोगे अभी चुटकी बजाते ही करेंगे, थाइनोस का बच्चा है। देखो भाई थाइनोस का बच्चा नहीं है, थाइनोस का वो सीख रखे हैं हम लोगों ने। टी बराबर क्या होता है, यू बटा जी। मैंने क्या बोला, 40 मीटर पर सेकेंड के वेग से फेंका गया है, कितने देर में पहुंचेगा। जी का मान जस्ट बताया 10 रख दो, 10 रखो, 10 चौके 40, 4 सेकेंड में। तुरंत बता चचा क्या बोले थे, 40 मीटर पर सेकेंड, 4 सेकेंड में हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा। अच्छा विश्वास नहीं कर लेना जाके। हाँ आपको बोलना है कि बताओ तो कितना दूर गया, ये कैसे निकालेंगे सर, हम जो पत्थरबाजी से करके फेंके कितना दूर गया है, वो निकालने का उपाय बताते हैं, रुकिए। तो आपको कोई कहेगा कि बताओ 120 मीटर पर सेकेंड से फेंके हैं, गुलेट्टा में भर के फेंके हैं 120 मीटर पर सेकेंड, कितना दूर जाएगा। चलिए कितने समय में पहुंचेगा, तो 120, यू का मान जो होगा ऊपर रखेंगे बटे जी का मान तो 10 है, 0 से 0 कट गया, बचा कितना, 12 सेकेंड में वो हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच जाएगा। समझ गए ना, 12 सेकेंड में वो हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच जाएगा। आपको कोई कहेगा कि चलो भैया बताओ एक बंदूक है 300 मीटर पर सेकेंड के चाल से ऊपर फेंके हैं, 300 मीटर पर सेकेंड के वेग से, समझते हो ना, ऊपर गया है, तो बताओ कहाँ तक गया है, कितने समय में वहाँ तक गया है। तो कहाँ तक का तो इसके बाद करने वाले, पहले समैया निकाल लेते हैं। देखिए t बराबर क्या करेंगे, कितना 300 बोले थे, अच्छा हाँ 300, तो u बराबर 300 है तो यहाँ पे रख देंगे, बटा 10 करेंगे, जीरो जीरो कट जाएगा। 30 सेकेंड में चचा जी आपका ना बंदूकवा हाईएस्ट पॉइंट पे पहुँच जाएगा। तो आपको आज के बाद कोई भी बोलेगा ना अरे पत्थर है ना नुनू, देखो हम ऊपर फेंके हैं, बताओ कितने समय में, कितने समय में हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगा, बोलो बताओ कितना जोर से फेंका है, बोलेगा हम 30 से फेंकें, बोलना 3 सेकेंड में, बोलेगा हम 50 से फेंकें, बोलना 5 सेकेंड में, बोलेगा हम 900 मीटर पर सेकेंड से फेंकें, कदम नहीं उतना जोर से फेंकने का है। <laughs> ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं बोलना चाहिए, ठीक है ना, उतना जोर से हम फेंक ही नहीं सकते हैं। चलिए तो आप समझ गए होंगे मेरे ख्याल से हमारे इस टी का कहाँ पे ज़रूरी है और क्या फ़ायदा है इस टी का। आगे बहुत सारे न्यूमेरिकल में बहुत काम आएगा इस चीज़ को, गांठ बांध लो। चलिए समझ में आ गया। चलिए अब अगले पोर्शन पे चलते हैं। सर वहाँ से जाके जो आएगा वो कितना देर में आएगा वो निकालिए ना सर। तो उससे पहले हम देख लेते हैं एक बार कितना दूर तक जाएगा। ये बड़ा जादुई चीज़ है ना, बिना नापे जान जाएंगे कितना दूर गया। विश्वास नहीं इतना आपके देख लीजिएगा। रुकिए इसको मिटाने दीजिए थोड़ा सा, ये तो अपना बेकार बेकार सा चीज़ हो गया ना, मिटाने वाला भी देखिए आज नया नया आया है बेचारा। चलिए हमें इस बार निकाल रहे हैं कि मैक्सिमम हाइट पे जाने, मैक्सिमम कितने हाइट तक जा सकता है, है ना। दूसरा लिखते हैं महत्तम ऊंचाई, महत्तम ऊंचाई, मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट कहाँ तक जा सकता है। चलिए निकाल के ही देख लेते हैं। अब आप ही बताइए, मैंने इसी फोटो में समझ लेते हैं, यू कोई सा भी हो, हाईएस्ट पॉइंट पे जाके v क्या हो जाएगा, जीरो। हाईएस्ट पॉइंट पे जाके ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आपको फॉर्मूला एक बताए थे, v स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर माइनस का two G H, two G H, S के जगह पे एच का प्रयोग करेंगे क्योंकि ऊपर जाएगा तो हाइट बन जाएगा वही एस, है ना। तो अब देखिए v तो हमको पता है जीरो है, यू का स्क्वायर तो यू का स्क्वायर ही रहने दो, टू जी एच को टू जी एच ए रहने दो, इसको इस पार ले आएंगे, ये माइनस वाला ये जो चच्चा है ना इधर आके प्लस बन जाएगा, कि बॉर्डर पार करते ही ना औकात बदल जाता है। चलो यहाँ आते हैं, टू जी एच बराबर यू स्क्वायर, हमको चाहिए क्या, एच चाहिए, टू जी को भगाओ उधर, तो एच बराबर कितना हो जाएगा, यू स्क्वायर इधर गुना में इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा। चलिए तो एच का हमारे पास ये फॉर्मूला आया कि हाईएस्ट जो जाएगा ना वो इतने दूर तक जाएगा। बोलो अच्छा सर बताइए तो वो जो लड़का 40 मीटर पर सेकेंड से फेंका था उसका पत्थर कितना दूर गया होगा। अभी देखिए हम क्या बोले, 40 मीटर पर सेकेंड से जो फेंके थे बताइए तो हाईएस्ट कितना दूर तक गया होगा। पहले बताओ टाइम कितना लगेगा उसको जाने में। टी बराबर सर यू बाई जी आपने बताया, यू तो 40 दिया है आपने, जी का मान हमको भगवान ने दिया है 10, काट देंगे ना 4 आएगा।
चार सेकेंडे आएगा। बहुत लोग बोले सेकेंड नहीं लिख रहे हैं सर, चार सेकेंड आएगा। अब बोल रहे हैं कितना दूर तक वो पत्थर जाएगा, ये हुआ ना जादुई चीज़। चलिए देख लेते हैं। एच बराबर यू स्क्वायर, यू यानी चालीस का स्क्वायर करो, चालीस का स्क्वायर बटे में क्या है, टू जी है, हम लोग फोर जी में चलाते हैं, ये टू जी में ही है, कोई बात नहीं। जी का मान दस रखते हैं, कोई तकलीफ बच्चा लोग दस। चलिए चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, एक शून्य का स्क्वायर हो जाएगा दो शून्य, बटे दस दूनी बीस हो जाएगा। जीरो से जीरो कट जाएगा, कितने बार में कटेगा, अस्सी बार में, यानी वो जो मैक्सिमम हाइट जाएगा वो अस्सी मीटर तक जाएगा। देखिए बिना नापे आप निकालना सीख गए कि हम जो पत्थर को फेंकेंगे चालीस मीटर पर सेकेंड से, हाईएस्ट कितना दूर जाएगा, अस्सी मीटर जाएगा। कितना समय लगेगा जाने में, जाने में लगेगा उसको चार सेकेंड का समय, ठीक है। चलिए आपने एच निकालना सीख लिया। आपको कोई भी बोलेगा ना कि हम बताओ, बता आप ही बताना, वो बंदूक वाला ये जो 300 मीटर पर सेकंड से फेंका था गोली कितना दूर गया होगा आसमान में, आप हमको कमेंट करके बताइएगा। करना है भाई, करना है, ठीक है ना। चलिए इसको भी मिटा देते हैं। अब देखते हैं कि वहाँ से जाके आने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है, जाके आने में कितना टाइम लगेगा। बोले सर वो मिटा देते हैं, इसको नहीं मिटाती, बढ़िया बढ़िया ना चीज़ है। तो अब देखें क्या ऊपर से जाके आने में कितना टाइम लगेगा, यानी यहाँ से जो जाएगा पत्थर घूम के कितने देर में हमारे हाथ में आएगा और कितना दूरी चल के आएगा, और चल के आएगा तो ठीक है, बताइए कि कितना समय लगेगा। चलिए हर चीज़ को देखते हैं शुरुआत से जैसे अभी तक देखते आए हैं। पहला हमने देखा कि कितने समय में हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा, है ना, उच्चतम या महत्तम बिंदु पे पहुंचने में लगा समय, जाने में लगा समय, महत्तम ऊंचाई प्राप्त कितने पे होगा, एच निकालने का फॉर्मूला एक आया हमारे पास। एक और लाते हैं कि हमारा लौट के कितने देर में आएगा, ठीक है ना। तो देखिए यानी जाके आने में लगा समय, अब ऐसे ही लिखते हैं हम भाई, तुम अपना सही से लिख रहे हैं, जाके आने में लगा समय, ठीक है ना, जाके आने में कितना समय लगेगा, यानी महत्तम ऊंचाई पे पहुंच के फिर लौटने में कितना समय लगेगा। आप ही बताइए। यहाँ एक हम सोचिए यहाँ पे ज़मीन है, यहाँ से एक पत्थर या कुछ भी ऊपर फेंका गया है, यू वेलोसिटी से एक पत्थर को ऊपर की ओर फेंका गया, हाईएस्ट कहाँ तक जाएगा, जहाँ तक भी जाएगा वहाँ जाके वी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। और वहाँ से फिर नीचे की ओर आ जाएगा, यहाँ से चला था वापसी यहीं आ जाएगा, तो एस कितना हो जाएगा यहाँ पे बताओ ना, याद है विस्थापन में ना, जहाँ से चलेंगे वहीं पहुँच जाएंगे, चक्कर हुआ पूरा तो विस्थापन गया उड़ा, है ना, तो विस्थापन हो जाएगा शून्य। समझ में आया मुन्ना? चलिए अब निकालते हैं, हमको क्या पता एस बराबर यू टी प्लस नहीं माइनस होगा क्योंकि ऊपर जा रहा है, माइनस हाफ जी टी का स्क्वायर होगा। चलिए एस तो हो जाएगा हमारा शून्य, का है कि जहाँ से जहाँ से चला था वहीं पे पहुँच गया, जीरो बराबर यू तो पता ही नहीं है, यू टी तो यू टी ही रहने दो, minus one by T G T का स्क्वायर कर देते हैं। इसको जब इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा प्लस।
तो ऐसा हो जाएगा क्या, देखिए तो one by two G T square बराबर यू टी। कोई तकलीफ है क्या, बोलिए ना, नहीं है ना जी। अब देखिए एगो टी से एगो टी कट गया, टी टी कट गया, अच्छा तो हमारा बचा क्या, अब हमको टी चाहिए तो जी को इधर भेज देते हैं, अभी लिख देते हैं one by two G T बराबर कितना बचा, यू बचा। टू इधर गुना में उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में, इधर ये गुना में उधर जाएगा तो सॉरी इधर भाग में उधर होगा गुना, इधर गुना है उधर हो जाएगा भाग, यानी टी बराबर हो जाएगा दो तो चला जाएगा यहाँ, यानी टू यू, ये जी कहाँ आ जाएगा, जी नीचे आएगा। हैप्पी बर्थडे टू यू, अरे कहाँ बोल दी, यहाँ देखो हैप्पी बर्थडे टू यू, देखिए टू यू आया ना। तो हमको क्या पता चल रहा है कि जाके आने में, सर बोलिएगा सर जाने में भी टी ए लिखे हैं, आने में भी टी ए लिखे हैं, अच्छा लग रहा है ये बात, आप ही बताइए। तो क्या करें, टी डैश कर दें क्या, इसको टी डैश कर देते हैं, है ना, टी डैश लिख देते हैं। सर टी डैश क्या होता है, अरे सिंबल है, मुंह कान खाली बदल दिए हो, नहीं तो पहचानेंगे नहीं ना ई कौन था वो कौन था। कभी देखते हैं एक डैश रहता है, डबल डैश रहता है, ट्रिपल डैश रहता है, इसका मतलब क्या होता है, वो बस सिंबल है कि जैसे अब पहले जाने में भी टी ए लिखेंगे और जाके आने में भी टी ए लिखेंगे, कौन सा जाने वाला कौन सा जाके आने वाला पता चलेगा नहीं ना, उसके लिए मुंह कान थोड़ा बदल देते हैं और कुछ नहीं। अब टी के जगह यहाँ पे एक बुबू भी बना सकते हैं, बुबू बुझते हैं ना जी, एक कीड़ा भी बना सकते हैं वहाँ पे, चलिए आप पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो हमारे पास देखिए जाने में लगा था यू बाई जी और जाके आने में लगा टू यू बाई जी, यानी कितना का अंतर, दुगुना लगा। यानी अब हमको देखना है कि आने में कितना समय लगेगा, जाने में निकाला है ना इतना, जाके आने में इतना, तो सिर्फ आने में कितना बताइए तो। अब देखिए जाके आने में से जाने को घटा दे तो क्या बचेगा, आने। नहीं समझे, देखिए जाके आने में से जाने को हटा दे तो क्या बचा, सिर्फ आने। यानी यहीं पे लिख लेते हैं उच्चतम या महत्तम, उच्चतम ऊंचाई से आने में लगा समय, आने में लगा समय। आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा, दिखाई सुन के काम चला लीजिएगा, दिख तो मुझे पता है नहीं समझ रहे होंगे, ठीक है ना। तो देखिए हमको निकालना जाके आने में नहीं, सिर्फ आने में लगा समय। तो देखिए यहाँ पे लिखते हैं आने में लगे समय को हम टी डबल डैश कहते हैं। अब देखिए टोटल समय में से यदि यदि जाने वाला समय घटा दें, सिर्फ आने वाला समय नहीं बचेगा, तो हम यहाँ यदि टी डैश में से सिंगल टी को घटा दें तो हमारा डबल टी डैश मतलब टी डबल डैश आ जाएगा क्या, डबल डैश मतलब समझ रहे हैं ना, आने में लगा समय, यहाँ पे लिख देते हैं और टी डबल डैश यहाँ पे लिख देते हैं टी डैश, तो आप पहचानने में आ जाएगा। अब यहाँ पे लिख देते हैं टी। चलिए तो अब देखिए टी डबल डैश का वैल्यू कितना है, two U by G, two U by G. अच्छा जाने में कितना लगा था, यू बाई जी, इसको घटाइए तो माइनस का यू बाई जी। अब दो यू में से एगो यू जाएगा तो यू बाई जी बचेगा, यानी टी डबल डैश क्या बच जाएगा, यू बाई जी। अच्छा देखिए तो इधर U by G, U by G. इससे कुछ पता चल रहा है आपको? इससे ये पता चल रहा है कि हमारा पत्थर जितना देर में ऊपर पहुंचेगा ना उतने देर में नीचा भी आएगा। लगता है सर नीचा जल्दी आ जाता है, उधर से धक्का मारता होगा कोई, बिल्कुल ऐसा बात नहीं है। देखिए ना, साइंस कह रहा है कि यहाँ पे टी जो होगा वो इक्वल होगा टी डबल डैश के। इसका मतलब हुआ कि जाने में लगा समय बराबर आने में लगा समय। ये था बच्चा प्यारा सा कॉन्सेप्ट किस चीज़ का, गुरुत्वाकर्षण का अप डाउन वाला, ठीक है ना। इस पे ही सारा का सारा सवाल रहता है, आपको अभी बहुत फायदा होगा फ्यूचर में भी। इलेवंथ में फिर से एक, इस चीज़ को एक बार और पढ़ोगे आप, उसमें एक और मज़ेदार चीज़ सीखोगे, कितने समय में जी का मान बढ़ेगा घटेगा बदलते रहेगा, है ना। चलिए, जी का मान मतलब त्वरण का मान कैसे घटेगा बढ़ेगा बदलेगा, ठीक है ना। ये था आपका पूरा का पूरा इस पे संबंधित कि कितना जाने में लगेगा समय, कितना आने में लगेगा, कहाँ तक जाएगा, समझ रहे हैं ना। ये टोटल आपके पास आ गया। इस चीज़ को आप बहुत ही सम, समझदारी से समझो। यदि समझ नहीं है तो वीडियो को थोड़ा बैक कर दो। आज आपने देखा कि आज मेरा हर दिन की अपेक्षा चाल थोड़ा स्लो था, इसीलिए मैंने इसको स्लो बनाया है क्योंकि इस चीज़ को आप समझ पाओ, ठीक है ना। चलिए इसको मिटाएं। अब चलिए पॉइंट को आगे बढ़ाते हुए एक चीज़ छूट गया ना बीच में, ये जी वाला, आप लोग परेशान हो रहे होंगे। जी बराबर क्या आया, G M by R square. Sir proof करिए इसका वैल्यू 9.8 होता है या उसके लगभग में भी होता है कि नहीं। चलिए आपको करके ही दिखाते हैं। जी का मान क्या होता है, six point six seven into ten power minus eleven, उसको ये भी लिख सकते हैं बीस बट्टा तीन गुना दस पर पावर माइनस ग्यारह। चलिए हम यूनिट छोड़ दीजिए, जरूरी है नहीं, अभी मैं नहीं लिख रहा हूँ। एम बराबर को पता है पृथ्वी का द्रव्यमान कितना है, छः गुना दस पर पावर चौबीस है। आर पता है पृथ्वी का आर बराबर कितना है, चौंसठ सौ किलोमीटर है, चौंसठ सौ किलोमीटर है। इसको मीटर में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, ये सिक्स पॉइंट फोर गुना दस पर पावर एक दो एक दो तीन एक चार एक पाँच, सॉरी एक दो तीन चार पाँच छः, छः मीटर हो जाएगा। किलोमीटर को मीटर में बदले, सर कैसे बदले ये नहीं समझ पाए। यहाँ पे देखिए मैं बताता हूँ, चौंसठ सौ किलोमीटर है ना, किलोमीटर मीटर में बदलने के लिए तीन शून्य बढ़ाना पड़ेगा, एक हज़ार से गुना करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, चौंसठ गुना दस पर पावर एक दो तीन चार पाँच लिख सकते हैं, ठीक है। एक दशमलव लाए इसीलिए यहाँ पे एक शून्य बढ़ा दिए, छः हो गया। चलिए ये चीज़ समझ में आ गया कैसे हुआ, इसको मिटा दें। चलिए ये मिट गया। अब देखिए तीनों वैल्यू पता है, लिख लीजिए, जी का मान आ जाएगा जी बराबर जी, जी का वैल्यू है बीस बट्टे तीन गुना दस पर पावर माइनस ग्यारह गुना एम का मान है छः गुना दस पर पावर चौबीस गुना, अब गुना वुना नहीं है, कितना गुना करिएगा सर, यहाँ होगा सिक्स, देखिए तो सिक्स पॉइंट फोर और गुना इसका स्क्वायर होना है ना, तो देखिए मैं ऐसा लिख लूँ क्या, सिक्स पॉइंट फोर का स्क्वायर गुना दस पर पावर छः का स्क्वायर, ऐसा लिखा जा सकता है, आप समझ रहे होंगे। स्क्वायर टोटल का स्क्वायर, इसका अलग स्क्वायर किए, इसका अलग से स्क्वायर किए।
अब चलिए काटते हैं, कट्टम कुट्टी खेलिए, तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, इसको सही से लिख ही लिया जाए। बीस गुना दस पर पावर माइनस ग्यारह गुना यहाँ पे बचा दो गुना दस पर पावर चौबीस। नीचे में देखिए तो इसको स्क्वायर करते हैं क्या, दो बार लिख देते हैं, six point four into six point four. अब स्क्वायर है तो दो बार लिखिए, दस पर पावर छह पर पावर दो है तो छह दूनी बारह हो जाएगा, दस पर पावर बारह हो जाएगा। अब देखिए कट्टम कुट्टी करते हैं, ये दशमलव दो को उड़ेगा, वहां पे एक सौ जाएगा। चलिए और काटिए, यहाँ पे देखिए ये दस बार में, ये बत्तीस बार में, दो से दोनों कटा, ये पांच बार में, ये सोलह बार में कटा, और कुछ कट रहा है देखिए यहाँ कटेगा, आठ बार में कट रहा है। अब देखिए दस पर पावर बारह है यहाँ, हाँ यहाँ इसको पहले कटवाते हैं। देखिए दस पर पावर चौबीस में से ग्यारह जाएगा, दस पर पावर तेरह बचेगा। इसको बढ़िया से लिख देते हैं, पांच गुना दस पर पावर तेरह यहाँ पे है, और देखिए एक दो यहाँ पे हो जाएगा, तेरह दो पंद्रह हो जाएगा बटे। अब गुना में पावर जुटता है, भाग में पावर घटता है, ये सब पता ही होगा आपको। दस पर पावर माइनस है, यहाँ प्लस है, तो बेस समान रहे तो गुना में पावर जुट जाएगा। चौबीस में से ग्यारह घटेगा तो माइनस तेरह, सॉरी तेरह बचेगा, तेरह में से दो जाएगा, दो को पावर और जुटेगा, तेरह दो पंद्रह होगा। नीचे में बचा कितना, आठ गुना आठ गुना चौसठ गुना कितना, दस पर पावर बारह, दस पर पावर बारह। अब देखिए बारह से पंद्रह जाएगा, दस पर पावर तीन बचेगा, यानी पांच हजार को भाग देना है चौसठ गुना आठ से, आठ गुना चौसठ से, इसको आप भाग दीजिएगा तो लगभग आएगा nine point seven six something something, यही आते रहेगा। तो लगभग लगभग इसी को हम लोग लिख देते हैं क्या चीज, nine point eight metre पर सेकेंड स्क्वायर लिख देते हैं। समझ में आ गया? चलिए प्यारा सा टॉपिक छूट गया था, मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना, हाँ कर ही देना। चलिए समझ गए ना। अब नेक्स्ट वेट वाला पार्ट है, तो हम सीखेंगे कि यहाँ पे हमारा वजन कितना है, चंद्रमा पे हमारा वजन कितना होगा, क्यों चंद्रमा पे जाने के बाद आदमी उड़ने लगता है, वो सब चीज सिखाएंगे आपको। यहीं पे बिना चंद्रमा पे जाए उड़ना सिखाएंगे। चलिए तब तक के लिए वेट करना पड़ेगा, क्योंकि उस चीज को इसमें ऐड करेंगे तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है। तो मिलते हैं बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बाय बाय बाय।